हेलो गाइस, आई होप कि आप लोग ठीक होंगे, सेफ होंगे, अपने घर पे होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको दो इंडिकेटर्स देने वाला हूँ, AIIndicators जो आपको सिग्नल्स देंगे और आप उन सिग्नल्स को फॉलो करके अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हो। सबसे पहले तो मैं आपको बीटीसी की थोड़ी अपडेट देता चलूँ crypto मार्केट की, कि क्या हो रहा है crypto मार्केट में। एक तो crypto मार्केट जो है वो बहुत ही ज़्यादा पंप चढ़ रही है कुछ दिनों से। देखिए यहाँ से जो है वो ये बिटकॉइन भी उठना शुरू हुआ था कोई अपना forty one thousand three hundred eighty five के लेवल से, और ये कंटिन्यूसली पंप होता होता पंद्रह दिनों के अंदर अंदर, ठीक है, देखिए पंद्रह दिनों के अंदर अंदर पाँच पंद्रह बार्स बनाकर ये जो है वो यहाँ तक forty eight thousand two hundred forty four के लेवल तक आ गया, ठीक है। और इससे पहले तो ये और भी ज़्यादा ऊपर जा चुका था फोर्टी नाइन थाउजेंड के लेवल तक, जब ई टी एफ की न्यूज़ चढ़ रही थी, ठीक है। उसके बाद इसने इतना ज़्यादा जो है वो मार्केट ने एक तो पंप लिया, अभी ये नीचे आ रहा है और अभी जो है वो हो सकता है ये नीचे है। अगर ये इस लेवल को अच्छे अच्छे तरीके से जो है वो ब्रेकआउट कर जाता है तो फिफ्टी थाउजेंड इसका आने वाला लेवल होगा, अदरवाइज ये अभी नीचे गिरा है। और ये इधर मैं अभी एक न्यूज़ देख रहा था, एक ऐसे ही जो है वो आ, ये अपना जो है वो वेल वायर वालों ने जो रखा था कि बिटकॉइन जो है वो अब यहाँ से शार्ट करना चाहिए क्योंकि इसने जो है वो डबल टॉप बनाया है और मार्केट जो है वो नीचे आएगी, हो सकता है। और दूसरा अगर लिक्विडेशन हीट मैप को देखें हम तो जब मार्केट ऊपर जाए जा रही थी तो ऊपर जो है वो यहाँ पर कोई अपना दो सौ मिलियन से भी ज़्यादा की लिक्विडेशंस थी जिनको मार्केट ने हंट किया, ठीक है। यहाँ पर आप देखें लिक्विडेशन लीवरेज तो two hundred thirty five point nine six millions की जो है वो लिक्विडेशंस थी। अब यहाँ पर नीचे अगर आप देखें तो थ्री हंड्रेड अप्रोक्सीमेटली फोर हंड्रेड या थ्री हंड्रेड जो है मिलियन की लिक्विडेशन नीचे पड़ी हुई हैं। तो मार्केट इनको भी हो सकता है हंट करने के लिए आए और हो सकता है कि कोई मेरी, अगर मैं आपको अपनी एनालिसिस बताऊं तो फोर्टी फाइव थाउजेंड के लेवल तक आ सकती है अगर मार्केट गिरती है नीचे। यहाँ तो यहाँ से ये मार्केट रजिस्ट लेगी फोर्टी सिक्स थाउजेंड के लेवल से, अदरवाइज ये फोर्टी फाइव थाउजेंड जो है अगर इसका नेक्स्ट टारगेट होगा, अगर मार्केट नीचे गिरी, अगर ये मार्केट इसी तरीके से चलती रही तो ये और भी ज़्यादा ऊपर जा सकती है और फिफ्टी थाउजेंड के लेवल को टच कर सकती है, ठीक है। और क्योंकि इसकी हाविंग डेट कई बार ये, तो इस वजह से मार्केट में भी थोड़ा जो है वो अच्छा खासा जो है वो ग्रीननेस बढ़ी पड़ी है। अदरवाइज मार्केट में जो है वो फोमो भी कुछ बन रहा है इंस्टीट्यूशनल, और हो सकता है वो इसको डंप कराएं, ठीक है। तो ये थोड़ी बहुत चीज़ें थी जो मुझे आपको बतानी थी, दिखानी थी। और कुछ इस तरीके से जो है वो बीटीसी, अदरवाइज अगर आप इधर बीटीसी डोमिनेंस देखें तो वो तो वैसे ही चल रहा है, और सारे के सारे जो अल्ट कॉइन्स हैं वो भी तकरीबन जो है वो आपको पॉजिटिव ही दिखेंगे। कुछ हैं जैसे डोज है, डी ए, और उसके बाद ये जो है वो अपना ईटीसी है, ठीक है, इथेरियम क्लासिक शिबा है, एंड उसके बाद डाई है, बी सी एच है, ठीक है, स्टेक्स कॉइन है, ये से जो हैं कुछ एक्स एम आर है, ये कुछ कॉइन्स हैं जो नेगेटिव में चल रहे हैं। अदरवाइज जो है वो सारे के सारे कॉइन्स जो है वो अल्ट कॉइन्स भी पॉजिटिव में चल रही हैं और वो पंप होते ही जा रहे हैं, ठीक है। तो कुछ ऊपर अपने लेवल्स तक आ चुके हैं और अभी मुझे भी यही लग रहा है जो मैं देख रहा हूँ कि मार्केट नीचे आ सकती है। और यहाँ से नीचे जब मार्केट ने नीचे यहाँ पर जब उन, उसने डबल बॉटम बनाया था यहाँ से, तो यहाँ से भी मार्केट एक अच्छा खासा पंप लेकर यहाँ तक आई थी। तो हो सकता है आप इसने डबल टॉप बनाया है तो मार्केट नीचे आए, हो सकता है, पॉसिबिलिटीज़ हैं। मगर आपको मैंने जैसे दिखाया कि वहाँ पर लिक्विडेशन भी नीचे अच्छी खासी पड़ी है, तो उसे लिक्विडेशन को पिक करने के लिए मार्केट हो सकता है नीचे। अब चलते हैं अपने उस इंडिकेटर की तरफ। देखिए दो इंडिकेटर्स हैं, एक है Auto Support & Resistance का, एक है EMAGIC Strategy indicator. ये दोनों मैंने बनाए, इनकी मैं आपको लिंक्स दूंगा। जैसे सिंपल आप उस लिंक पे क्लिक करके इसे अपने चार्ट में ऐड करोगे, ठीक है। आपको कोई भी पाइन एडिटर में पेस्ट वगैरह करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इजी सिंपल वे में। आपको क्या करना है, पहले तो मैं आपको ये इंडिकेटर दिखाता हूँ Auto Support & Resistance वाला। ये पेड इंडिकेटर है, आपको हर गुण में पेड मिलेगा, हम आपको फ्री में इधर प्रोवाइड करके दे रहे हैं, ठीक है। और देखें मैं आपको ये लिंक जो है वो मैं आपको दे दूंगा, ठीक है, ये लिंक। अब आपको क्या करना है, जस्ट सिंपल इस लिंक को जैसे मैं दूं इसे आप कॉपी करेंगे, सीधा जाएंगे, ठीक है। आप इस लिंक को यहाँ ओपन करें गूगल क्रोम पे जाके, ठीक है। आप जैसे ही इसे ओपन करेंगे लिंक को तो आपको कुछ इस टाइप से जो है वो दिखेगा, ये Auto Support & Resistance, और यहाँ पर नीचे मेरा नाम भी लिखा हुआ है। तो आपको ये कि कुछ इस तरीके से जो है वो इस तरीके से मिल जाएगा। अगर आप ये इधर डिटेल में इस, इसके रिलेटेड लिखा हुआ है, अगर आप पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो, ठीक है। अदरवाइज थोड़ा नीचे आओगे ना आप, इधर देखें आपको लिखा मिलेगा एड टू फेवरेट इंडिकेटर। जैसे ही आप इस पर टैप करोगे और आप सीधा जाएं अपने जो आपका TradingView है और इंडिकेटर्स में जाएंगे तो आपको इधर फेवरेट्स का एक सेक्शन, सेक्शन बन के मिल जाएगा और वहाँ पर देखेंगे आप तो ये इंडिकेटर आपको फेवरेट लगा मिलेगा। मगर रिमेंबर, जो अगर आप फ़ोन में हैं तो जो जिस ऐप से ज-, ज-, TradingView के ऐप में जिस अकाउंट से आप लॉगिन हैं उसी अकाउंट से आपको लॉगिन करना पड़ेगा गूगल क्रोम पे। जैसे वो आप फेवरेट करेंगे तो आपके TradingView में वो फेवरेट हो जाएगा ऑटोमेटिकली। अब जैसे ही मैं इस इंडिकेटर पर क्लिक करूँगा तो ये इंडिकेटर देखें कुछ इस टाइप से जो है वो आपके सामने लग जाएगा, कुछ इस टाइप से। अब ये क्या है, हमें Auto Support & Resistance जो है वो बना के दे रहा है, ठीक है। और ये जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस होंगे एक्यूरेट सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस होंगे, ठीक है, एक्यूरेट सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस होंगे। यहाँ तो आप इस इंडिकेटर को ओपन रख सकते हैं और देख सकते हैं, अदरवाइज आप यहाँ जो है वो इन लेवल्स को ड्रॉ करके फिर आप इस इंडिकेटर को ऑफ कर दें, आप ऐसा भी कर सकते हो, आप पे डिपेंड करता है। देखिए ये अब हमें इसने एक्यूरेट सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बना के दी। देखें यहाँ पर एक रेजिस्टेंस बन रही थी तो इसने वो बना के दी, यहाँ पर एक सपोर्ट पहले, पहले रेजिस्टेंस फिर सपोर्ट बनी, ये भी सपोर्ट है, यहाँ पर भी इसने सपोर्ट बना के दे दी, यहाँ पर भी हमें इसने एक सपोर्ट बना के दे दी, ठीक है। और इसी तरीके से यहाँ पे भी हमें एक बना दे दी और इसने दो यहाँ पर रेजिस्टेंसेस हमें बना के दे दी। अब इसकी सेटिंग में आप जाके इसकी सेंसिटिविटी, सेंसिटिविटी को अगर आप बढ़ाओगे तो ये और भी ज़्यादा जो है वो आपको बना के दे देगा। मान लिया अगर मैं इसे बारह करूँ तो देखें ये आपको और भी ज़्यादा जो है वो लगा के देगा। यहाँ मैं इसे फिफ्टीन करके आपको दिखाता हूँ, बल्कि यहाँ जस्ट सिंपल मैं आपको फाइव करके दिखाऊँ। देखिए अब और भी ज़्यादा जो है वो ये आपको बना के देगा। मीन्स जहाँ जहाँ पर भी अगर मैं इसकी वन रखूँ तो देखें जहाँ जहाँ पर भी बनी होगी ये आपको बना के देगा। तो ये आप पे डिपेंड करते हैं कि आप टोटल कितनी जो है वो रखना चाहते हो, कितने कौन से हिसाब से सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को रखना चाह रहे हो, उस हिसाब से आप इसकी सेटिंग कर सकते हो। फिर जो है वो सेंसिटिविटी को आप चेंज वगैरह कर सकते हो, तो वो आपको उस हिसाब से बना के दे दे देगा। अदरवाइज डिफ़ॉल्ट जो इसकी सेटिंग में रखी हुई है वो बेस्ट रहेगी आपके लिए, आप उसे ही रख के जो है वो कीजिएगा तो आपको फुल हेल्प आउट करेगा। इसके अलावा जो दूसरा वाला है ये इंडिकेटर, ये इंडिकेटर जो है वो स्ट्रेटजी है एक, और मैं आपको इसे दिखाता हूँ कि किस तरीके से ये वर्क करती है। अब इसकी फिर से मैं आपको लिंक दूंगा, आप इसके लिंक पे जस्ट सिंपल लिंक को इसको कॉपी करेंगे वहाँ से जहाँ पर मैं आपको दूंगा, कमेंट सेक्शन में भी होगी, डिस्क्रिप्शन में भी होगी, अगर फेसबुक पे देख रहे हैं वीडियो तो हो सकता है मैं इन लिंक्स को आपको जो है वो ऊपर टाइटल में प्रोवाइड करा दूँ, ठीक है, या मैं हमज़ा भाई को कह के आपको दिला दूँगा। तो यहाँ पर देखें ये यहाँ पर किस तरीके से वर्क करता है। सबसे पहले तो आप इसे जिस बल्कि इसे जैसे आप इधर से आके एड टू एड टू फेवरेट करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली फेवरेट हो जाएगा। आप आएंगे चार्ट पे, इंडिकेटर में जाएंगे, देखिए ये आ गया इधर ही मेरी, ठीक। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो ये इंडिकेटर इधर आपको लग के मिल गया। कुछ EMA लाइंस हैं, अगर आप इन डिटेल जाना चाहते हो कि किस तरीके से ये इंडिकेटर इंडिकेटर वर्क करते हैं तो आप इस, इस इधर से इसको पढ़ सकते हो कि किस तरीके से वर्क करते हैं ये, और ये स्ट्रेटजी किस तरीके से बनी हुई है, आप इसको पढ़ सकते हो और समझ सकते हो, ठीक है। अब देखिए मैं सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस वाले इंडिकेटर को थोड़ा ऑफ करता हूँ अभी के लिए, जस्ट सिंपल, और इस इंडिकेटर को मैं ओपन रहने देता हूँ। अब देखें ये इंडिकेटर किस तरह से वर्क करता है। इसमें मैंने दो EMA लाइन्स लगाई हुई हैं, ठीक है, दो EMA लाइन्स, एक टेन जो है वो वैल्यू की और एक जो है वो हंड्रेड वैल्यू की EMA लाइन है। EMA बोलते हैं एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है। अगर आपको इनका पता नहीं तो मैंने ये सारे सिंप्लीफाई करके बताए हुए हैं कि सिंपल मूविंग एवरेज क्या होती है, मूविंग एवरेज क्या होती है, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज क्या होती है, किस तरह से वर्क करते हैं, पता है आप वीडियो वो देख लीजिएगा, ठीक है। देखें अब ये जब भी जब भी जो हंड्रेड EMA है, ठीक है, उससे जब ten EMA cross over करेगी, अगर मैं आपको इसकी सेटिंग में चल के दिखाऊँ फिर आपको ईजी हो जाएगा समझने में। देखें आप अगर स्टाइल्स में जाओगे तो आपको यहाँ पर देखें दिख भी रहा है कि एक टेन EMA है जिसका रंग कलर ग्रीन है, ठीक है, ये ग्रीन वाली टेन EMA और दूसरी हंड्रेड EMA, ओके, और दोनों जो हैं, ठीक है। अब इस इसमें होता क्या है, आप सिंपल मैं आपको सिंपल बताऊं कि जब भी ten EMA hundred EMA को क्रॉस ओवर करेगी, क्रॉस ओवर करेगी, ऊपर क्रॉस करेगी, तब आपको बाय करना है, ये आपको खुद ब खुद बाय का सिग्नल देगा। और जब भी क्रॉस बिलो करे ten EMA hundred EMA को, तब आपको सेल करना है, ठीक है, शॉर्ट का सिग्नल मीन्स आपको प्रोवाइड करके देगी। इसी तरीके से आपको ये बना के दे। अब देखें मान लें इधर इसने हमें बाय का सिग्नल दिया था, तो अगर हम देखें तो इधर से लेकर यहाँ तक मार्केट ने कुछ मतलब अप्रोक्सीमेटली एटी परसेंट जो है मार्केट ने गेन किया है, ठीक है। और इधर से देखें इसने हमें एक छोटा सा सेल का दिया था सिग्नल, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक का ये देखें टू परसेंट का है। यहाँ से इसने हमें दिया था तो यहाँ से लेकर यहाँ तक का देखें तो अप्रोक्सीमेटली वन परसेंट का है। अब ये तो जो है वो डे के चार्ट पे था। अगर हम फाइव मिनट के चार्ट पे चलें या हम वन आवर के चार्ट पे चलें, देखें जस्ट वेट ओपन हो, देखें अब यहाँ से इसने हमें बाय का सिग्नल दिया था, तो अगर हम यहाँ से देखें इसने हमें बाय का सिग्नल दिया था यहाँ से लेकर यहाँ तक का, जस्ट मैं आपको दिखाऊँ, यहाँ से लेकर यहाँ तक का थर्टी पर थर्टी परसेंट जो है वो इसने हमें गेन दिया। इसके हिसाब से आप देख सकते हो यहाँ पर इसने जो भी हमें दिए, यहाँ से लेकर यहाँ तक का दिया वन परसेंट का, यहाँ से लेकर यहाँ तक का दिया वन परसेंट का, ठीक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक का दिया वन परसेंट का। आप देखो तो इसने जो भी सिग्नल दिए तकरीबन एक्यूरेट है। मगर एक चीज़ मैं आपको बताऊँ, ये इंडिकेटर्स आपको तभी हेल्पफुल कर हेल्पफुल रहेंगे, तब आप ही ये जो भी ये इंडिकेटर्स होते हैं लेगिंग इंडिकेटर होते हैं तो, और ये आपको तभी हेल्प करेंगे प्रॉफिट बनाने में जब आपकी एनालिसिस भी अच्छी हो, ठीक है, जब आपकी एनालिसिस भी अच्छी हो तभी ये आपको हेल्प करेंगे। अब देखिए मान लें इधर से इसने बाय का जब हमें सिग्नल दिया, प्रोवाइड किया, और मार्केट जब इतना ऊपर गई तो क्यों गई, इस चीज़ को भी आपने आपको समझना पड़ेगा। अब देखिए यहाँ पर एक रेजिस्टेंस बन रही थी, ठीक है, अब मार्केट ने पहले तो बाय का सिग्नल दिया, कंफर्मेशन मिल गई आपको इंडिकेटर की, मगर आप वेट करें, जब यहाँ से इसने ब्रेकआउट दिया, एक तो दूसरी ये कंफर्मेशन मिल गई PriceAction के थ्रू, तो अब जब ब्रेकआउट दिया तब आप यहाँ से अगर ट्रेड प्लेस करोगे तो वो आपके लिए ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी, ठीक है ना, क्योंकि अगर आप सिर्फ और सिर्फ इंडिकेटर पर डिपेंड करोगे तो फिर तो आपका कुछ होने ही नहीं वाला, ये इंडिकेटर आपको बर्बाद तबाह कर देंगे, ख़त्म कर देंगे आपका सारा अमाउंट, ठीक है ना। तो सिर्फ और सिर्फ इंडिकेटर के डिपेंड नहीं करना, डिपेंड नहीं करना आपको, आपको PriceAction, S M C, I C T, इन कॉन्सेप्ट्स पे भी डिपेंड करना है। आपको सारे कोर्सेज प्रोवाइड कर दिए गए हैं, आप उनको देखे समझ सकते हो उन सारे कॉन्सेप्ट्स को, ठीक है। आप शाहिद भाई की वीडियोस देख सकते हो, बेस्ट हैं आपके लिए, आई थिंक वो पूरा का पूरा कोर्स बना हुआ है ट्वेंटी थ्री आवर्स का, आप उसे देख सकते हो, वॉच कर सकते हो, समझ सकते हो। आपको फिर तभी जाके जब आप उन सारी चीज़ों को समझ लोगे तभी ये इंडिकेटर्स आपके लिए वर्क करने वाले हैं, अदरवाइज ये इंडिकेटर्स आपके लिए अच्छा खासा वर्क नहीं करेंगे, ठीक है ना। अदरवाइज ये जो इंडिकेटर है वो ये आपको हेल्प करेगा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बनाने में, ठीक है ना। आप देखिए यहाँ पर इसने हमें यहाँ पर भी लाइन्स ड्रॉ करके दे दी, और जहाँ से हमें बाय का सिग्नल मिला तो यहाँ से एक ब्रेकआउट जो है वो कंफर्म हुआ, तभी मार्केट इतना ऊपर गई है, ठीक है। अगर आप बैक टेस्टिंग करोगे इस इंडिकेटर की तो फिर और भी जो है आपको तो चलता पलता पता जो है चलता चलेगा। अगर हम फाइव मिनट के चार्ट फ्रेम पे आएँ, ठीक है, और मैं इसे इधर से देखें, यहाँ से इसने हमें बाय का सिग्नल दिया यहाँ से, ठीक है, तो ये जो है वो zero point four four fifty कम से कम परसेंटेज जो है इसने हमें दी है, ठीक है। अब ये स्पॉट में ज़ीरो पॉइंट फोर फिफ्टी अगर आप लीवरेज करते हो तो ये और भी बढ़ जाएगा। यहाँ से इसने सेल का सिग्नल दिया यहाँ तक का ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी जो है परसेंटेज का, यहाँ से इसने हमें सेल का सिग्नल दिया। तो इस तरीके से ये इंडिकेटर आपको हेल्प करेगा ट्रेड्स लेने में, आपकी ट्रेड्स प्लान करने में, ठीक है। जो भी बिगनर्स हैं उन सब की हेल्प करेगा ये। तो आप इस तरीके से इस इंडिकेटर का यूज़ कर सकते हो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। ये इंडिकेटर्स इनके लिंक्स मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है, दोनों की। और रिमेंबर ये इंडिकेटर्स तभी वर्क करेंगे जब आप सारी चीज़ें पहले सीख लोगे, पहले लर्निंग करें कंप्लीट अपनी, ऐसे ही सिर्फ और सिर्फ इंडिकेटर्स पे डिपेंड ना करें। ये सिंपल हैं, इजी बनते हैं। मैं इस पे जो अगली हमारी वीडियो आने वाली है मैं आपको, आपको सिखाऊंगा कि आप किस तरीके से अपने इंडिकेटर्स बना सकते हो, आप किस तरीके से जो इंडिकेटर्स हैं उनके थ्रू स्ट्रेटजी बना सकते हो। ये भी मैं चीज़ें सारी आपको सिखाऊंगा, ठीक है। अगली वीडियो में, आने वाली वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप किस तरीके से एआई के इंडिकेटर जैसे ये हमने जनरेट किया, आप किस तरीके से जनरेट कर सकते हो। इंशाल्लाह सून मिलेंगे उस वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। अगर आपको EMA वगैरह इन इंडिकेटर्स का नहीं पता तो इनके लिए मैंने पहले बताया हुआ है, आप इन वीडियोस को देख सकते हो जो आपके सामने पॉपअप हो रही है। Bye bye, tata.